किसानों को रोकने के लिए पूरी तरह से यानि कि इधर बात की जाए मैं खड़ा हूँ इस समय हर्याना पंजाब के बोर्डर पर टुकर बॉर्डर मेरे सामने आप देख सकते हैं यह पंजाब का बॉर्डर है और मैं हर्याना की तरफ हूँ यानि कि पंजाब बिल्कुल सामने मेरे आप देख सकते हैं तुकर बॉर्डर का यह पंजाब है यहां से किसानों को रोकने के लिए पूरी तरह से पुलिस तयार है आप दूसरी तरफ देख सकते हैं पुलिस का अमला तयार है और यहाँ पर बड़े-बड़े कहा जा सकते है कि जो बड़े-बड़े बंदरगा होते हैं उनके पास जिस तरह से ये पत्थर रखे जाते हैं बड़े-बड़े यानि कि वो लाए गए है से पैसल क्रेन रखी गई है रोड रोलर यहाँ पर तयार है पुलिस का अमला तयार है किसानों को रोकने के लिए और पुलिस द्वारा एडवाजरी भी जारी की गई है और बकाईदा कहा गया है कि अगर आपको जीटी रोड से निकलना है पंजाब जाना है या दिल्ली जाना है जो पुलिस पुलिस एडवाईजी जार कर रही है और पंजाब जाने वाले तमाम बॉर्डर्स को सील कर दिया गया है और कल से जो हॉम सेकेट्री ने दावा किया है और बकाईद एक नोटिफिकेशन जारी किया है कि तीन दिन के लिए इंटरनेट सेवाएं बंद की जाएंगी पुलिस ने बकाईदा एक नोटिफिकेशन जारी किया है और धार 144 भी लगाई है कि 5 से जादा लोग 81 ना पाएं तस्वीरों में देख सकते हैं कि यहां पर पूरी तरह से रोकने के लिए पुलिस तैनात है पुलिस के लिए चुनोती वड़ा पूंट कारिया है और नूज किसानों का कहना है कि वो हर हाल में दिल्ली कूच करेंगे और कुछ किसान पुलिस को और परसाशन को चक्मा देकर निकल भी रहे हैं और छोटी छोटी टोलियों में किसान लगातार पहुंच भी रहे हैं कहीं न कहीं किसान लगातार पुलिस को चक्मा देकर अपने स्थान क और निकल रहे हैं और लगातार किसान कह रहे हैं कि हम हर हाल में दिल्ली पहुंचेंगे और दिल्ली कूछ हमारा जारी रहेगा अभी देखने वाला वक्त बताएगा क्या तेरा तारीक को यानि कि जो तेरा फरवरी की कॉल की गई है लगातार किसान दिल्ली पहुंचते हैं या नहीं या किस पुलिस किसानों को उनके बॉर्डर पर ही रोक लेगी अशोग यादव नूज 18 हर्याना पंजाब बॉर्डर किसानों को रोकने के लिए पूरी तरह से यानि कि इदर बात की जाए मैं खड़ा हूँ इस समय हर्याना पंजाब के बॉर्डर पर टुकर बोर्डर मेरे सामने आप देख सकते हैं यह पंजाब का बोर्डर है और मैं हर्याना की तरफ हूँ यानि कि पंजाब बिल्कुल सामने मेरे आप देख सकते हैं टुकर बोर्डर का यह पंजाब है यहां से किसानों को रोकने के लिए पूरी तरह से पुलिस तयार है पुलिस का अमला तयार है किसानों को रोकने के लिए और पुलिस द्वारा एडवाईजरी भी जारी की गई है और बकाइदा कहा गया है कि अगर आपको जीटी रोड से निकलना है पंजाब जाना है या दिल्ली जाना है जो पुलिस विभाग ने डिजीपी सत्रुजीत कपू रही है और पंजाब जाने वाले तमाम बॉर्डर्स को सील कर दिया गया है और कल से जो हॉम सेकेट्री ने दावा किया है और बकाइदा एक नोटिफिकेशन जारी किया है कि तीन दिन के लिए इंटरनेट सेवाएं बंद की जाएंगी कुरुक्षेतर करनाल अंबाला इन ज दिकारिया है और नूजेटीन उस जगा का जाएजा ले रहा है नूजेटीन आपको दिखा रहा है कि यह बिलकूर ट्यूकर बॉर्डर है यहां से सामने से बिलकूर पंजाब है और मैं इस से महर्याना की तरफ तेरा आथ हूँ और पंजाब से होते वे किसान यहां पर लगातार पहुंच भी रहे हैं कहीं न कहीं किसान लगातार पुलिस को चक्मा देकर अपने स्थान के और निकल रहे हैं और लगातार किसान कह रहे हैं कि हम हर हाल में दिल्ली पहुंचेंगे और दिल्ली कूच हमारा जारी रहेगा अभी देखने वाला वक्त बताएगा क्य तेरा तारीक को यानि कि जो तेरा फरवरी की कॉल की गई है लगातार किसान दिल्ली पहुंचते हैं या नहीं या किस पुलिस किसानों को उनके बॉर्डर पर ही रोक लेगी अशोग्यादव न्यूज 18 हर्याना पंजाब बॉर्डर